हेलो एवरीवन, आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे JEST 2024 से एक और प्रॉब्लम। देखिए, एक आपसे पूछा गया था कि इसमें एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम क्या होगी अगर वेव फंक्शन इस तरीके से दिया हुआ है। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना होता है कि जो वेव फंक्शन होता है उसमें सिर्फ जो इमेजिनरी पार्ट होता है वही पार्टिसिपेट करता है in the expectation of momentum. जो रियल पार्ट होता है उसकी जो वैल्यू आती है उसके कोरस्पॉन्डिंग वो ज़ीरो आती है। तो देखिए, इसको आप सिंप्लीफाई फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं। Psi x is equal to exponential of, अंदर मल्टीप्लाई करें माइनस अल्फ़ा, ये स्क्वायर क्या हो गया एक्स स्क्वायर, इसका स्क्वायर कर रहे हैं तो minus k naught square over alpha square, और आगे आपके पास टर्म आ जाएगी minus two iota k naught over alpha, और ये टर्म आ गई into sine square k one x. इसको हम लिख सकते हैं this is the exponential of e raise to power of minus alpha x square plus k naught square into e raise to power two iota k naught, minus minus plus हो जाएगा यहाँ पे टू आइटा के नोट, और यहाँ से टर्म आ जाएगी into sine square k one x. ठीक है, यहाँ पे देखिए जो ये आपका क्या है, कैसा पार्ट है, रियल पार्ट है, ये भी कैसा पार्ट है, रियल पार्ट है। यहाँ पे जो टर्म हमारे पास है raise to power two iota k naught, सिर्फ यही कंट्रीब्यूट करेगी in the expectation value of momentum. और ये वैल्यू जो आपकी आती है ये किसकी वैल्यू होती है, this is the solution of आपका जो फ्री पार्टिकल होता है उसका सॉल्यूशन इस तरीके का आप लिखते हैं रेज टू पावर, यहाँ पे शायद मैं एक्स लिखना भूल गई हूँ, ओके, यहाँ जब मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स भी आएगा, तो ये टर्म आ गई इंटू एक्स, ठीक है, इंटू एक्स, ओके। तो सिर्फ ये हमारा इमेजिनरी पार्ट है। तो आपने पढ़ा आइटा के एक्स, ये किसका फंक्शन होता है, फ्री पार्टिकल का फंक्शन होता है। फ्री पार्टिकल के लिए आपने जब एक्सपेक्टेशन वैल्यू ऑफ मोमेंटम निकाला होता है तो वो किसके इक्वल आता है, एच कट के के इक्वल होता है। यहाँ पे हमारे पास के की जगह पे क्या है, अगर कंपेयर करें टू के नोट है, तो हमारी expectation value of momentum in given case क्या आ जाएगी, two k naught h cut. तो ऑप्शन ए यहाँ पे क्या आ जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा।